नमस्कार, स्वागत है आपका kundli tv पर। मेरे साथ हैं एस्ट्रोलॉजर नरेश कुमार जी। स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
और व्यूअर्स को बता दें कि आज हम बात करेंगे कि जो अगली राशि हमारी है कर्क राशि, उसके लिए 2024 कैसा रहेगा। तो सर आज का सवाल 2024 कर्क राशि के लिए कैसा रहेगा?
नेहा, कर्क राशि के जातकों के लिए देखिए, कर्क राशि के जो जातक है ना, वो सबसे पहले तो पैदा होते हैं या तो पुनर्वसु का आखिरी नक्षत्र चल रहा होता है या फिर पुष्य के चारों नक्षत्र या श्लेषा।
जी।
अब पुनर्वसु गुरु का नक्षत्र है, यदि आखिरी चरण में भी पैदा हुए हैं तो गुरु की दशा में पैदा हुए होंगे।
जी।
और मान लीजिए पुष्य और अश्लेषा ये आठों नक्षत्र हैं उसी राशि के। मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन या तो शनि की दशा में पैदा होगी या फिर आगे बुध की दशा में पैदा होगी। यानी कि जो इस समय बचपन में है वो शनि की दशा में है, निश्चित तौर पर शनि की दशा में है।
जी।
जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं इस टाइम सारे शनि की दशा से गुजर रहे हैं, उनके लिए हम शनि वाला पार्ट पकड़ेंगे क्योंकि शनि की का गोचर वहां पर क्या है, जो प्रोफेशनल लाइफ में एंटर कर चुके हैं वो बुध की दशा में है, 101% बुध की दशा में गुजर रहे हैं। कर्क राशि के जितने भी जातक 20 साल के ऊपर की उम्र के हैं वो निश्चित तौर पर बुध की दशा में है। और जो 40 साल वाली स्थिति में है या 35 साल के ऊपर मान मान लीजिए, वो चल रहे हैं केतु की दशा में या फिर आगे शुक्र की दशा शुरू हो जाएगी।
जी।
इनके लिए जो की दशा है, जो लाइफ में बनाने वाली दशा होती है, वो होती है शुक्र की। शुक्र चूंकि 20 साल चलता है, इनको शुक्र की दशा मिल जाती है। शुक्र इनकी कुंडली में चौथे भाव का स्वामी होता है और ग्यारहवें भाव का भी स्वामी होता है। चौथा सुख स्थान है और ग्यारहवां आय भाव है। तो शुक्र इनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है लाइफ में कर्क राशि के जातकों के लिए। तो जितने भी लोग राइज करते हैं कर्क राशि के, जो पीक पे जाते हैं करियर की, वो शुक्र की दशा में ही जाएंगे।
जी।
और जो स्टूडेंट्स हैं वो शनि की दशा में रहे होंगे। जो हाईएस्ट हायर स्टडीज़ के स्टूडेंट्स हैं उन पे हो सकता है बुध की स्टार्टिंग चल रही हो, और जो प्रोफेशनल लाइफ में है वो भी बुध की दशा में चल रहे होंगे। आगे सात साल इनको केतु देखना पड़ता है, केतु की पोजीशन डिपेंड करता है चार्ट में कैसी है, लेकिन इनको मेजरली बुध की दशा मिलती है जो शुभ प्लैनेट है, शुक्र की दशा शुक्र की दशा मिलती है जो शुभ प्लैनेट है।
जी।
आगे जाकर फिर इनको सूर्य मिलेगा, वो दूसरे भाव का स्वामी है, धनेश हो जाएगा, धनेश की दशा भी मिलेगी। फिर चंद्र मिलेगा, फिर अपनी दशा मिलती है जाके चंद्र की, वो लाइफ के लेटेस्ट स्टेज में 55-60 के आसपास जाके मिलेगी। तो हम सारे जो क्लासेस हैं, सारी कैटेगरीज हैं, उनके लिए बात करेंगे।
जी।
पहले हम स्टूडेंट्स के लिए बात करते हैं क्योंकि स्टूडेंट्स के ऊपर शनि चल रहा है और शनि नेहा कर्क राशि के लिए अष्टम में चल रहा है।
जी बिल्कुल।
जो भी नेहा बच्चे जिनका जो फोकस रिसर्च के ऊपर है, 2024 में कर्क राशि के जो भी जातक जिनका फोकस रिसर्च के ऊपर है, ये पॉजिटिव पॉइंट है शनि का। शनि के नाम पर डराने वाले वीडियो आपने बहुत देखे होंगे, कर्क राशि से शनि अष्टम आ गया, ठीक है, वो मारक स्थान में है, वो अपनी मूल त्रिकोण राशि में है, क्योंकि अष्टम आयु का स्थान होता है, आयु की हानि वहीं से होती है, तो वो अच्छा स्थान नहीं है। लेकिन वो पॉजिटिव साइड से देखेंगे तो रिसर्च का भी स्थान है वो।
रिसर्च का भी वो स्थान है। तो रिसर्च सारी वहीं से आती है, जितने डिटेक्टिव आते हैं नेहा, जितना सीक्रेसी आती है वो सारी अष्टम से आती है। तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए वो समय अच्छा है जो रिसर्च से जुड़े सब्जेक्ट करना चाहते हैं। स्कूल में भी रिसर्च होती है बहुत सारे विषयों पर, साइंस वाले स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए समय अच्छा हो जाएगा।
जी।
तो स्टूडेंट के लिए समय अच्छा है। और यहाँ पर जो कर्क राशि है उसके केंद्र से गुरु का गोचर हो रहा है पहले चार महीने, पहले चार महीने कर्क राशि के केंद्र से यानी कि दशम भाव से गुरु का गोचर हो रहा है। वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है नेहा, क्योंकि दशम से बैठा बैठे गुरु चौथे भाव को देख रहे हैं, चौथे भाव से हम स्टडीज देखते हैं, तो स्टूडेंट्स के लिए तो समय काफ़ी अच्छा है।
जी।
और गुरु जो यहाँ पर बैठे हैं वहाँ से उनकी दृष्टि एक दूसरे भाव पर जा रही है, एक छठे भाव पर जा रही है। तो जिन्होंने कंपटीशन में जाना है, किसी भी तरह के कंपटीशन, हम स्कूल में भी कंपटीशन देखते हैं, जिन्होंने कंपटीशन में जाना है उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है।
जी।
यानी कि अष्टम में तो शनि अष्टम को मजबूत कर रहे हैं एक तरीके से, लेकिन गुरु दसवें भाव में बैठकर छठे भाव को देख रहे हैं जो हाउस ऑफ कंपटीशन है, दूसरे भाव को देख रहे हैं जो आपका धन स्थान होता है। तो स्टूडेंट्स के लिए समय, चौथे भाव को देख रहे हैं जो आपका स्कूल एजुकेशन का भाव होता है, तो स्टूडेंट्स के लिए समय गुरु की स्थिति के लिहाज से बहुत अच्छा है।
जी।
अब आगे आएंगे अप्रैल, तीस अप्रैल के बाद, तो तीस अप्रैल के बाद क्या करेंगे, गुरु आपकी कुंडली में ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे। चंद्रमा से ग्यारहवें का गुरु का गोचर वैसे ही शुभ होता है। तो स्टूडेंट्स के लिए जो बच्चे हायर स्टूडेंट्स हायर स्टडीज में जाएंगे, जिनके लिए बुध अभी अभी शुरू होना है या हो चुका होगा या होना है, तो दशा नाथ जो है वो ऐसा आ जाएगा जो स्टडीज को ही उसके उसके ऊपर स्टडीज का ही फोकस रहता है। तो अकेडमिक कारक, अकेडमिक एजुकेशन के कारक नेहा बुध हैं। तो यदि बुध की दशा शुरू हो जाएगी और गुरु आपके ग्यारहवें बैठकर पंचम को एक्टिवेट करेंगे, पंचम हायर स्टडीज का भाव है, तो वहां से जो हायर स्टडीज के स्टूडेंट हैं उनको भी बहुत अच्छा जो है वो उसका रिजल्ट मिलेगा। 2024 नेहा मोटे मोटे तौर पर यदि हम दो प्लैनेट्स की पोजीशन देखें, शनि और गुरु की, तो बहुत अच्छी पोजीशन है, बहुत ज़्यादा ख़राब वाली पोजीशन नहीं है, क्योंकि मेजरली जो ट्रांजिट देखा जाता है इन दो प्लैनेट्स का ही देखा जाता है, क्योंकि ये दो बड़े प्लैनेट हैं। गुरु एक साल रहते हैं, शनि ढाई साल रहते हैं एक ही राशि में। राहु केतु का भी असर आएगा, लेकिन राहु केतु का असर बहुत ज़्यादा नहीं आएगा क्योंकि ये स्टूडेंट लाइफ है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा असर नहीं है। ये कर्क राशि वाले बड़े इमोशनल होते हैं, तो कोशिश करिएगा कि अपना मन टिका के रखिए। नेहा, मन ही तो नहीं टिकता ना, फोकस ही तो नहीं बनता, तो मेडिटेशन कर्क राशि वालों को तो करनी ही चाहिए।
जी। जी।
छोटी सी बात होएगी, ऐसे दूध की तरह उबलेंगे फिर ठंडे हो जाएंगे, ऐसे दूध की तरह उबले, रिएक्ट करेंगे, रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे। तो कर्क राशि वालों को तो निश्चित तौर पर मेडिटेशन करनी ही चाहिए, क्योंकि ये स्वभाव इनका चंद्रमा की तरह है, ब्राह्मण राशि है, दिल के साफ होते हैं, कुछ करते हैं नहीं, बस हमें बड़बोले बन के फिर इमेज खराब कर लेते हैं अपनी। तो ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखनी चाहिए। और जहाँ तक नेहा प्रोफेशनल्स की बात है, तो बुध की दशा से गुजर रहे हैं जिन्होंने एंटर किया है प्रोफेशनल लाइफ में, आगे जाकर थोड़ा सा स्ट्रगल वाला टाइम है।
जी।
बुध की दशा में से गुजरने का मतलब यह है प्रोफेशनल लाइफ में कि आप तीसरे भाव की दशा से हैं या फिर आप आगे जाकर बारहवें भाव की दशा से हैं।
जी।
बारहवां भाव आपका विदेश का भाव है।
जी।
विदेश में जिनका लगता है जिनको कि विदेश जाना चाहिए आगे काम करने के लिए, उनके लिए समय अच्छा है, क्योंकि बुध की दशा चल रही है, बुध द्वादश भी है, तीसरे भाव का भी स्वामी है, तीसरे से भी यात्रा देखते हैं, बारहवें से भी हम विदेश देखते हैं।
जी।
तो विदेश जाने वाले स्टूडेंट्स के लिए या विदेश जाने वाले उन लोगों के लिए अच्छा है जो करियर विदेश में देखना चाहते हैं, उनके लिए समय ठीक ठीक रहेगा, क्योंकि गुरु की भी दृष्टि स्थिति वहाँ पर अच्छी है। यदि हम गुरु गुरु देखें तो गुरु केंद्र में है, गुरु कर्म भाव के स्वामी हैं, कर्म भाव में गुरु कर्म भाव में बैठे हैं, कर्म भाव के स्वामी नहीं होंगे यहाँ पर, कर्म भाव में बैठे हैं, मंगल में बैठे हैं, अपनी राशि में बैठे हैं, तो वहाँ पर कर्म के लिहाज से नेहा बहुत चीज़ें चीज़ें अच्छी रहेंगी और धन बहुत आएगा।
जी।
धन मैं इसलिए बहुत आएगा कह रहा हूँ क्योंकि गुरु जब दशम में बैठते हैं तो वो अर्थ ट्रायंगल कुंडली का जो होता है उसको एक्टिवेट कर देते हैं। अगली बार नेहा जब हम आएंगे तो यहाँ पर एक चार्ट बना के दिखाएंगे सबको कि कैसे कैलकुलेट करना है।
जी। जी।
तो एक जो हमारे पास बोर्ड है, ऐसा ही एक बोर्ड हाथ से ड्रा करने वाला लेके आएंगे। तो अर्थ ट्रायंगल जो होता है दशम, दूसरा और छठा भाव, तो अर्थ ट्रायंगल जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा गुरु से, और पहले चार महीने तो अर्थ ट्रायंगल एक्टिवेट रहेगा, पैसे की कमी नहीं है।
जी।
और अगले मीन्स तीस अप्रैल के बाद गुरु खुद ही धन भाव में आ जाएंगे, आय भाव में। तो आय भाव से के ऊपर से गुरु का गोचर निश्चित तौर पर पैसे में वृद्धि करके जाएगा, 101% करेगा। और यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। प्रोफेशनल लाइफ में तीन राशि के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव नहीं आ रहा, क्योंकि शनि आपकी कुंडली में अष्टम में बैठे हैं, वो बारहवें को नहीं देख पा रहे। राहु की यदि हम स्थिति देखते हैं तो यहाँ पर राहु तीसरे और नौवें में आ जाएंगे, राहु और केतु, तो वहाँ पर कोई नुकसान ज़्यादा नहीं है क्योंकि नेहा कर्क में है, कर्क राशि है।
जी।
छः राशि पे इस समय राहु का गोचर हो रहा है और बारह पे केतु का गोचर, बारह पे राहु का गोचर हो रहा है, छः पे केतु का गोचर हो रहा है। तो इन दोनों में से कोई भी ग्रह ना तो धन भाव को प्रभावित करेगा ना ही आय भाव को प्रभावित करेगा। ये पाप प्लैनेट कोई भी देखिए, पाप प्लैनेट ना तो आय को प्रभावित कर रहे हैं ना धन को प्रभावित कर रहे हैं। और यहाँ पर शनि की दृष्टि आय भाव पर नहीं जाएगी, शनि की दृष्टि धन भाव पर जरूर जाएगी, लेकिन गुरु उसको बैलेंस कर रहे हैं। तो वहाँ पर आपके लिए धन की स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। और धन की स्थिति अच्छे होने का मतलब है कि फाइनेंशियल 2024 में कर्क राशि का बहुत अच्छा रहने वाला है। जो लोग नया काम शुरू करना चाहते हैं ना, जिन्होंने हमने बात की ना करियर शुरू किया, उनके लिए समय अच्छा है, क्योंकि जो दूसरा भाव होता है नेहा कुंडली का, वो पहली नौकरी का भाव होता है।
करियर शुरू किया, जी।
पहली अर्निंग आपको लाइफ में दूसरे भाव से ही आती है।
जी।
वो धन स्थान भी है, वो दशम का पंचम भी है। तो निश्चित तौर पर जो बच्चे पहली जॉब के लिए जा रहे हैं, बुध की दशा में है, तो उनको भी मिलेगा। लेकिन ये ये करियर जिनका शुरू हो रहा है, क्योंकि बुध की दशा में ही करियर शुरू होगा इनका, मैक्सिमम मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स का जो कर्क राशि के जातक हैं, हम बुध की दशा में ही करियर में जाएंगे।
जी।
तो बुध की दशा नेहा थोड़ा सा स्ट्रगल करवाएगी, वो स्ट्रगल करवाएगी तो आगे जाकर जो अच्छी दशा आनी है, जैसे हमने बताया कि केतु आएगा फिर शुक्र आएगा, वो पीक में लेके जाएंगे। तो बुध की दशा निश्चित तौर पर जो करियर शुरू करेंगे वहां पर थोड़ा सा स्ट्रगल देखने को मिलेगा। वहां पर सिर्फ पेशेंस रखना है, पेशेंस के साथ काम करिए। कर्क राशि के जातक क्या करते हैं, पेशेंस नहीं रखते, एक जगह काम काम पे लगे, वहां पर दिक्कत हुई छोड़ दिया, फिर दूसरी जगह पर लगे। ऐसा मत करिएगा, इससे आपका जो प्रोफाइल होता है, आपका जो रिज्यूमे होता है, उसकी वैल्यू कम हो जाती है। साल में कहीं पे काम कर रहे हैं, दूसरे साल कहीं पे काम कर रहे हैं, तीसरे कहीं कहीं पे काम कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको ग्रोथ तो मिल जाती है, कंपनी टू कंपनी यहाँ जंप करते रहते हैं जब हम, लेकिन स्टेबिलिटी लाइफ में बड़ी ज़रूरी होती है।
जी।
जब स्टेबिलिटी हो जाएगी, जब थोड़ा सा मैच्योर होंगे, इस फेज से निकलेंगे, तो चीज़ें आगे जाकर ज़्यादा बेटर होती हैं। तो कर्क राशि के जातकों के लिए मोटा मोटा यदि हम बात करें प्रोफेशनल्स के लिए, तो प्रोफेशनल्स के लिए समय अच्छा है।
जी।
और यहाँ पर हम बात करेंगे नेहा उन लोगों के लिए जो युवा भी हो रहे हैं, क्योंकि वो बुध की दशा में ही जाएंगे।
जी। जी।
जो मैरिज होने जा रही है, कर्क राशि के जितने जातक हैं, मेजोरिटी ऑफ जो गुरु के नक्षत्र में पैदा नहीं हुए, क्योंकि गुरु के नक्षत्र में पैदा, गुरु के नक्षत्र में भी पैदा हुए हैं, तो भी कईयों की मैक्सिमम की मैरिज जो है बुध की दशा में होगी, क्योंकि गुरु की दशा में पैदा हुए, मैक्सिमम गुरु इनको तीन साल मिलेगा।
जी।
उसके बाद शनि आ जाएंगे उन्नीस साल के लिए, वो बाईस साल का पीरियड गया, बाईस साल में मैरिज नहीं होती। उसके बाद बुध की दशा सोलह साल, बाईस से अठतीस, यानी कि मैरिज जो होनी है ना नेहा, वो बुध की दशा में ही होगी।
जी।
और बुध की दशा में मैरिज होने के बाद आपको जो है वो उसके बाद केतु की दशा मिलती है, और केतु की दशा में आपको संतान हो जाती है, बुध की दशा में भी हो जाती है कई बार। तो गुरु जो है अप्रैल में गोचर करेंगे ग्यारहवें भाव से, ग्यारहवें भाव में बैठेंगे, सप्तम को एक्टिवेट कर देंगे। सप्तम क्या है? शादी का स्थान।
शादी।
ग्यारहवें भाव में बैठेंगे, पंचम को एक्टिवेट करेंगे। पंचम क्या है? संतान का स्थान।
जी।
पंचम क्या है? रिश्ते का भाव। तो कर्क राशि के जो जातक जिनका रिश्ता नहीं हुआ, जिनकी शादी नहीं हुई, जिनको संतान नहीं है, अप्रैल के बाद तैयारी कर लें। बुध की दशा से जो गुजर रहे हैं, गुरु ग्यारहवें गोचर करेंगे। और गुरु नेहा सबसे अच्छी बात यह है, चंद्रमा और गुरु दोनों मित्र हैं, और चंद्रमा की राशि को गुरु अच्छे फल करते हैं, क्योंकि चंद्रमा की राशि के लिए गुरु जो है वो पंचम के भी स्वामी हो जाते हैं।
जी।
तो छठे के चंद्रमा की राशि के लिए गुरु जो है वो छठे के स्वामी होते हैं और साथ में बारहवें के भी स्वामी हो जाते हैं। तो बारहवें के स्वामी यानी कि भाग्य स्थान में गुरु की राशि आ गई। तो भाग्य स्थान में गुरु की राशि होने का मतलब है कि आप गुरु आप, भाग्य आपका साथ देता है, तो भाग्य भी साथ देता है। और गुरु ग्यारहवें भाव में गोचर, संतान और आपका ज्ञान भी साथ, गुरु की कृपा, शादी भी, और यदि पार्टनर नहीं है तो पार्टनर भी, ये चीज़ें भी जो युवा अवस्था में उनको मिलेंगी डेफिनेटली।
जी, तो कर्क राशि के लिए मतलब कि जो प्रोफेशनल है उनके लिए और जो जिनकी शादी नहीं उनके लिए ये अच्छी खबर हो सकती है।
जी बिल्कुल।
जी, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जो सीनियर सिटीजन हो चुके हैं या बुजुर्ग हो चुके हैं, हमारे वयस्क हैं, उनके लिए ये कैसा समय रहेगा?
नेहा, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, शुक्र जो है वो मैक्सिमम एज के उस फेस में आता है। मेजोरिटी ऑफ जो कर्क राशि के जातक हैं उनको 30 से 50 के फेस में, कईयों को 30 में आ जाएगा, कईयों को 35 में आ जाएगा। डिपेंड करता है कि आप अगेन फिर कौन से नक्षत्र में पैदा हुए हो, शनि के नक्षत्र में पैदा हुए, गुरु के नक्षत्र में पैदा हुए।
जी।
यदि तो गुरु के नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो तीन साल गुरु के निकल गए, फिर उन्नीस साल शनि के आ गए, फिर सोलह साल वो आ गए, फिर आगे जाकर शुक्र आएगा, के, बुध के बाद केतु आएगा, केतु के बाद शुक्र आएगा। तो जो शुक्र की दशा में गुजर रहे हैं वहां तक तो समय ठीक है, मीन्स पचास पचपन साल तक। जब आएगा ना सूर्य, फिर वहां पर दिक्कत आती है।
जी।
दिक्कत इसलिए क्योंकि सूर्य मार्केश हो जाता है कुंडली में। जब कर्क राशि की जो कुंडली आती है तो सूर्य दूसरे भाव का स्वामी रहता है। हालांकि दूसरे सूर्य को मारक का वो नहीं पड़ता, मीन्स दोष नहीं लगता, लेकिन चूंकि सूर्य की दशा आ जाती है, सूर्य की सूर्य आपकी कुंडली में डिपेंड करता है कि कहाँ पर पड़ा है। और एक तो यदि कर्क राशि के जातक है, किसी भी एज के हैं, वो शनि अष्टम में ही चल रहा है, तो गाड़ी वगैरह तो ध्यान से चलानी चाहिए।
जी।
ये तो बिल्कुल दिक्कत है कि दुर्घटना हो सकती है, हादसा हो सकता है। लेकिन यदि डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, नेहा ये ऐसी राशि है जिसमें जल जल का प्रभाव ज़्यादा रहता है, इनको वाटर बॉर्न डिजीज़ जल्दी होती है, इनको यूरिन से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है, इनको जो नज़ला जुकाम होता है वो नॉर्मली रह सकता है। ऐसी जो जो ये जो राशि है, ऐसी बीमारियां जो वाटर बॉर्न डिजीज़ हैं, और बॉडी में जितना भी ब्लड है वो भी वाटर है, ब्लड से रिलेटेड चीज़ें हो जाती हैं।
छोटी मोटी दिक्कत।
यदि मंगल खराब है तो ब्लड से रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा हो जाती हैं। चंद्रमा और मंगल दोनों ही हैं जो ब्लड के कंपोनेंट के रूप में देखे जाते हैं astrology में। चंद्रमा को हम लिक्विड देखते हैं, मंगल जो है वो ब्लड सेल्स के कारक है यदि हम मेडिकल astrology में चलते हैं। तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेंगी। अदरवाइज सूर्य के बाद जो है वो चंद्रमा की दशा आएगी। चंद्रमा जो है वो अपना ही राशि का स्वामी है, वो ज़्यादा दिक्कत नहीं देता। जिनको नेहा सूर्य की दशा चल रही है उनको थोड़ा सा ध्यान जरूर रखना चाहिए। शनि चूंकि रोग रोग का कारक है, अष्टम में चल रहा है और पूरा साल अष्टम में रहेगा, वो सेहत का ध्यान जरूर रखें। खाने पीने का खास तौर पर जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि शनि जब दूसरे भाव को देख रहे हैं तो वो आपकी ईटिंग हैबिट्स, नेहा जिनको खाने की आदत होती है ना, वो लाइफ के एंड तक अप, अपनी हैबिट नहीं बदलते।
जी।
उनको पता है कि यार मैंने मैं शादी में भी जाएंगे ना, आप देखेंगे कि कुछ बुजुर्ग हैं जो अच्छा खाना खा रहे हैं, ठीक ठाक खाना खा रहे हैं, और मीन्स उनको स्वाद जरूर लेना है, थोड़ा थोड़ा, चाहे हल्का हल्का हो जाए। अब देखेंगे आपको शादी में बहुत ज़्यादा बुजुर्ग मिलेंगे, हल्का हल्का लेंगे, डॉक्टर ने मना भी किया मीठा नहीं खाना, लेकिन वो फिर भी खाएंगे।
खाएंगे।
तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा अपनी ईटिंग हैबिट्स को लेकर, अदरवाइज को बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है।
डाइट को लेकर।
हाँ, एक चीज़ ज़रूर है नेहा, बहुत सारे लोगों की कुंडली में छठे आठवें बारहवें की दशा भी चल रही होगी। कर्क राशि के जो बुजुर्ग हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखें। अदरवाइज यदि हम प्लानिटरी पोजीशन के हिसाब से देखें तो बुजुर्गों को कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। हाँ, सूर्य की दशा वाले हैं, इनको दिक्कत हो सकती है। चंद्रमा मार्केश नहीं है, चंद्रमा लग्नेश है, वो शुभ ही होता है आपके लिए, उस दशा में कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन चंद्रमा में यदि अष्टम या छठे बारहवें की दशा चल रही है तो वहाँ पर दिक्कत हो सकती है, वो ध्यान आपको रखना पड़ेगा। वो कुंडली पे कुंडली टू कुंडली वेरी करेगा नेहा, ऐसे रैंडमली जो है वो, क्योंकि बुजुर्ग हैं तो बुजुर्ग किसी भी दशा में ट्रांजिट तो हम बता देंगे, दशा तो कोई भी एस्ट्रोलॉजर नहीं बता पाएगा कि आप में, आपकी दशा में चंद्र में चंद्र चल रहा है या चंद्र में मंगल या चंद्र में राहु, तो ये नहीं बता पाएंगे।
जी। जी।
यदि चंद्र में शनि चल रहा है, मान लीजिए शनि मार्केश है इनके लिए, तो ऊपर से शनि अष्टम में आ गया तो फिर वो दिक्कत कर जाएगा।
जी।
तो वो आ, लोग जरूर ध्यान रखें जिनकी कुंडली में नेहा या तो चंद्रमा में बुध चल रहा है या चंद्रमा में शनि चल रहा है, ये दोनों ही राशियां जो हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है कर्क राशि के लिए। हाँ, बाकी के लिए ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जिनके भी बुध या शनि जब भी आएगा कर्क राशि के लिए वो परेशानी देकर जाएगा।
जी, तो ये थी कर्क राशि की बात। अगर आप अपनी राशि देखना चाहते हैं तो आप हमारे पेज kundli tv पर जाकर देख सकते हैं। धन्यवाद।
नमस्कार।